Hi friends, very good morning. कैसे हैं आप लोग? आइए स्टार्ट करते हैं Twenty June के टॉप टेन क्वेश्चंस। आज खास दिन है काफी। एक तो आज इंटरनेशनल योगा डे है, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप योगा करते होंगे और आज भी किया होगा। एक चीज और, आज ज्योग्राफिकली बहुत यूनिक डे है हमारे लिए, ठीक है। एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज आज की है। सोलर एक्लिप्स की बात नहीं कर रहा हूं तो है ही खैर। एक और चीज, नॉर्मल रूटीन में ये दिन twenty first June is very important. Geography basics याद करिए सिक्स क्लास में, ठीक है। आप में से कई लोगों को स्ट्राइक कर गया कि क्या है आज। सोलर एक्लिप्स के अलावा बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। अ, जिनको नहीं करा उनको एक, उनके लिए क्वेश्चन आज रखा गया है टुवर्ड्स the end, उसका वेट करिएगा, स्किप मत करना। शुरुआत वाले क्वेश्चन बहुत जरूरी है, उनको देखिए फिर वहां पहुंचिए, ठीक है। तो ज्योग्राफिकली इंटरनेशनल योगा डे और सोलर एक्लिप्स के अलावा क्या जरूरी है आज, बड़ा इंटरेस्टिंग सिंपल चीज है आज, वो भी देखेंगे, ठीक है। चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ध्यान दीजिएगा। पहला सवाल देखिए। सो ग्लेनमार्क की खबर हमने कल पढ़ी थी कि उनको अप्रूवल मिल गया है अपना जो उनकी जो फाविपिरावीर ड्रग है उसके लिए, उसी रिलेटेड सवाल यहाँ पे देखिएगा। So Glenmark Pharmaceuticals has announced introduction of favipiravir. क्या है ये? Which is an oral antiviral drug, ठीक है। It has been introduced under the brand, आपको ब्रांड का नाम बताना है ये दवाई मार्केट में किस नाम से मिलेगी आपको। The answer is हाँ, Fabiflu. Fabiflu is the answer. It is for mild to moderate cases of COVID nineteen and इसको इंसान अपने मन से नहीं ले सकता, बिल्कुल ध्यान रखिएगा। जब तक डॉक्टर्स ऑफिशियली इसको रिकमेंड ना करें वो हमें ध्यान रखना पड़ेगा। तो फाबीफ्लू नाम रहेगा। uh, एक जो पैकेट रहेगा इसका, जो एक पत्ती आती है, उसमें 34 टैबलेट्स रहेंगी जिसकी कीमत होगी thirty five hundred rupees. Thirty five hundred. सात से दस दिन में ये I think market में आएगी। फोटो देख लीजिए, ये रहा फोटो, 34 देखो यहाँ लिखा है ना, हाँ। और 3500 कीमत रहेगी। और इसकी डोजेज जो रहेगी, पहले दिन 18 टैबलेट का डोज है, मतलब सुबह 9 शाम को 9। अगले दिन से फिर सुबह 4 शाम को 4, इस तरह चलेगा। The medication can last till 14 days, ऐसा है इसमें। But doctors recommendation is important, अपने आप से ये गलती हो सकती है, नहीं लेना चाहिए, ध्यान रखिएगा, ठीक। बट डोजेज का नंबर मुझे काफी, मतलब 18 इन अ डे, 9 सुबह 9 9 शाम को। एनीवेज यही ऑफिशियल बात है। Fabiflu is the answer. बाकी डिटेल जो थे मैंने बता दिया आपको, ठीक है। Second question, science and tech का फैक्चुअल सवाल है, बहुत डिटेल थ्योरी में नहीं जाना आपको। Which institute has developed an automated lung ultrasound system, lung ultrasound LUS for COVID-19 screening and monitoring through cloud-based image analysis and scoring system? तो cloud based technique but mainly ultrasound input से कोविड की स्क्रीनिंग की तरफ बढ़ने का एक बहुत यूनिक और अपने आप में एक तरह का सिंगल इनिशिएटिव है। The answer is IIT Palakkad ने ऐसा किया है। पलक्कड़ केरला में है। सो अल्ट्रासाउंड इनपुट के थ्रू कोविड की स्क्रीनिंग की तरफ बढ़ने वाला इनिशिएटिव, बढ़िया काम है आईआईटी पलक्कड़। डिटेल प्रोसेस क्या है उस पर जाने की जरूरत नहीं, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर थर्ड, इसकी हमने बात करी थी जो सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी होने वाली है रशिया में, मॉस्को में, तो उसके बारे में सवाल है। Who will represent India in the seventy fifth anniversary celebration of the Soviet victory over Germany in the second, तब सोवियत था, अब तो रशिया रह गया और बाकी और कंट्रीज भी निकली है। Soviet victory over Germany in the second world war, India की तरफ से जाएँगे, इनकी एक्चुअली एक पूरी वहाँ पे ग्रैंड सेलिब्रेशन परेड टाइप की होगी, उस फंक्शन की बात हो रही है। राजनाथ सिंह जाएँगे, he will officially, आजकल ज्यादातर क्या हो रहा है ना कि वीडियो कॉन्फ्रेंस के थ्रू हो रहा है नहीं, बट ये ऑफिशियली तीन दिन के लिए जाएँगे, दो तीन दिन के लिए वहाँ पे जाएँगे राजनाथ सिंह, ठीक है। चलिए defence minister, question number fourth, important सवाल, एक स्टेट गवर्नमेंट का सवाल है but very important. Which state government has signed a tri party, तीन पार्टी का अग्रीमेंट विद पावर ग्रिड, जिसको पीजीसीआईएल बोलते हैं ना, power grid corporation of India limited, PGCIL, public sector company है, and the Educational Consultants India Limited for the establishment of smart classrooms in hundred school. तो कोलैबोरेशन किसके साथ हुआ है? पहले आंसर देख लो, आंसर राजस्थान है इसमें। So Rajasthan state government has done the agreement with Power Grid and Educational Consultant India Limited. क्यों? सौ, मतलब बेसिकली सौ स्कूलों में स्मार्ट क्लासरूम बनाने के लिए। बजट लगभग 1.85 करोड़ रुपीस का है और हर स्कूल में चार टीचरों को ऐसे क्लासरूम ऑपरेट करने के लिए ट्रेन करा जाएगा, ठीक है। अब क्योंकि कोविड मतलब बेसिकली ऑनलाइन का बढ़ रहा है, फर्स्ट से ट्वेल्थ तक का इसमें पूरा करिकुलम रहेगा और चार टीचर को ट्रेन करा जाएगा, ठीक है। राजस्थान का नाम इंपॉर्टेंट होगा, वो ध्यान रखिएगा। फिफ्थ, चाइना इज प्लानिंग या it will set up a national security agency in which country, and the answer is Hong Kong. Actually जो चाइना ने नई सिक्योरिटी लॉ पास करी ना हांगकांग के लिए, उसी को फोर्सी, उसका इंप्लीमेंटेशन फोर्सी करने के लिए वो एक नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी बनाएगा हांगकांग में। और ताकि बेसिकली लॉ किसके बारे में थी आप जानते हैं कि डिसेंट ना हो वहाँ पे, ठीक, और कोई भी एग्जिस्टिंग हांगकांग लॉ है उसको भी ये नई लॉ बाईपास कर सकती है, ठीक है। तो खतरनाक सी लॉ है और अपना वो पंजा और तेज करते जा रहे हैं वहाँ पे और जकड़ते जा रहे हैं। हांगकांग में प्रोटेस्ट हो रहे हैं, वो एक अलग बात है, बट चाइना भी नहीं मान रहा है, पूरा उसको पूरा सप्रेस करने की कोशिश चल रही है। खैर हांगकांग में बनेगा एजेंसी, ध्यान रखिएगा। बाकी सिक्योरिटी लॉ की तो हम काफी दिनों से बात कर ही रहे थे पहले, आपने देखा ही होगा। सिक्स क्वेश्चन, एक स्कीम की बात करी थी दो दिन पहले, उसकी लॉन्चिंग हो चुकी है। हाँ, ये वाली गरीब कल्याण रोजगार योजना। तो आपको ये बताना है, मैंने सारे फैक्ट बताए थे इसके, उसी पे सवाल है। How much amount would be spend for building durable rural infrastructure under this scheme Garib Kalyan Rozgar Yojana? Answer is fifty thousand crore. जानते हो ना आप कि it is a mission based 125 days का प्रोजेक्ट, पूरा मिशन बेस्ड पे होगा, जिसमें 116 डिस्ट्रिक्ट्स जो कि इंडिया के छह स्टेट्स में है, वहाँ पे, वहाँ के रूरल सिटीजन्स और स्पेशली जो माइग्रेंट लेबर्स लौट के आए हैं उनको एम्प्लॉयमेंट देने के लिए होगा, और इससे ड्यूरेबल रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर भी बन जाएगा। दोनों तरफ के फायदे, इनको एम्प्लॉयमेंट भी मिल गया और रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर भी बन जाएगा। 25 तरह के काम यहाँ पे देखे जाएँगे, जैसे वाटर सप्लाई वाले काम, आंगनवाड़ी बिल्डिंग बनाने वाले काम, कम्युनिटी टॉयलेट्स बनाने वाले काम, बहुत तरह के काम यहाँ पे बनाए जाएँगे जो उन लोग को दिए जाएँगे, ठीक है। और शुरू कहाँ से करा गया है? तेलीहर। तेलीहर विलेज जो है खगारिया डिस्ट्रिक्ट जो बिहार में, वहाँ से इसको लॉन्च करा गया है। इतने फैक्ट्स काफी रहेंगे, बट इंपॉर्टेंट स्कीम है, एग्जाम के लिए काफी हाईली प्रॉबेबल रहेगी, केयरफुल रहेगा, ठीक है। Seven question, Indian air force academy कहाँ लोकेटेड है? बहुत फेमस जगह है, नाम सुना होगा आपने, डुंडीगल, हैदराबाद के बिल्कुल पास में है डुंडीगल। लोकेशन देख लो, ये लोकेशन मैं एक्चुअली हैदराबाद की इस, इतने जूम आउट में दिख रहा होगा, थोड़ा दूर है हैदराबाद से, बट नियरेस्ट सिटी हैदराबाद है, ठीक है। एग्जैक्ट डिस्टेंस शायद 40-50 किलोमीटर दूर है वहाँ से। ओके, सो यहाँ पे जो पासिंग आउट परेड होती है वो पूरी हो चुकी है, और जो एयरफोर्स के हेड हैं air chief marshal R K S Bhadauria ji, वो प्रेजेंट है यहाँ पे। And now the cadets have been commission, ठीक है। अराउंड 123 कैडेट्स थे, फ्लाइंग कैडेट्स, नंबर एक बार चेक कर लीजिएगा कितने कैडेट्स थे, जिसमें 19 वुमेन ऑफिसर हैं और वियतनामीज आर्मी के भी दो कैडेट्स थे जो यहाँ पे air force, Vietnamese air force के जो यहाँ पे ट्रेन हुए थे। बाकी मेन बात यह है कि डुंडीगल में अकेडमी है और कमीशनिंग पूरी हो गई है, ठीक है। चलिए, I think 123 cadet थे जितना मुझे याद आ रहा है, बाकी एक बार क्रॉस चेक जरूर कर लीजिएगा इस चीज को। Okay, question number 8, Atal innovation mission किसका मिशन है फ्रेंड्स, बताओगे मुझे? नीति आयोग का है, ठीक है, नीति आयोग का मिशन है, ध्यान रखिएगा। ये, ये ऐसी गलती से लिख के चलिए। Atal, very important question, Atal innovation mission has partnered with which public sector company to support and enhance innovation and entrepreneurship initiative across the country? तो ये नीति आयोग का मिशन है, अटल इनोवेशन मिशन। पर्पस क्या होता है? एंटरप्रेन्योरशिप और इनोवेशन को प्रमोट करवाना अक्रॉस द कंट्री। उसी के तहत इन्होंने किस पब्लिक सेक्टर कंपनी का कोलैबोरेशन किया है? आंसर है कोल इंडिया लिमिटेड, ठीक है। So it has done collaboration with Coal India Limited. तो AIM मतलब अटल इनोवेशन मिशन जो नीति आयोग का पार्ट है, और कोल इंडिया लिमिटेड ने कोलैबोरेशन किया है। ध्यान रखिएगा, अटल इनोवेशन मिशन के बहुत सारे प्रोग्राम्स ऐसे होते हैं इनोवेशन और एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ाने के लिए। उन प्रोग्राम की लिस्ट बहुत जरूरी है जो आपके सामने ला रहा हूँ मैं यहाँ, ये देखिए। तो इसके मल्टीपल लेवल वाले प्रोग्राम्स होते हैं। अटल टिंकरिंग लैब जो होता है स्कूल लेवल पे होता है, आपने कई स्कूलों में देखा होगा इस तरह के प्रोग्राम्स होते रहते हैं। Atal tinkering lab school level के लिए होता है। AIC अटल इंक्यूबेशन सेंटर्स होते हैं इंस्टीट्यूशनल लेवल के लिए।
एसीआईसी मतलब अटल कम्युनिटी इनोवेशन सेंटर्स होते हैं tier two, tier three cities और रूरल इंडिया के लिए। एएनआईसी मतलब अटल न्यू इंडिया चैलेंज होता है इंडस्ट्री लेवल के लिए। फिर ARISE applied research and innovation, ये होता है to stimulate innovation in the MSME sector. तो ये इनके मल्टीपल कैटेगरी प्रोग्राम है, कौन सा किसका है सवाल इस पर भी आ सकता है, ये ध्यान रखना। बाकी एआईएम किसका इनिशिएटिव है, नीति आयोग, वो भी ध्यान रखना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ जो मैं बोल रहा था, अच्छी खास बात, एक तो आज इंटरनेशनल योगा डे है, फिर आज सोलर एक्लिप्स जिसके हम अगले क्वेश्चन में बात करेंगे, और आज longest day of the year है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में Twenty June. तो क्वेश्चन ये है, which is the longest day of the year in northern hemisphere? Answer आज का दिन Twenty June, जिसको हम समर सॉल्स्टिस भी बोलते हैं। समर सॉल्स्टिस आपने पक्का ज्योग्राफी में पढ़ा होगा, ये लॉन्गेस्ट डे है आज। आज दिन सबसे बड़ा होता है, अब आज के बाद धीरे धीरे दिन का लेंथ कम होगा, रात का बढ़ता जाएगा। तो आप जानते हैं ना concept of equinoxes, summer solstice and winter solstice, हमने वैसे ज्योग्राफी की वीडियो में बात करी है इन सब की। चलिए इसके साथ साथ आज एक्लिप्स भी, सोलर एक्लिप्स, उसकी बात आखिरी सवाल में कर लेते हैं। तो आज सोलर एक्लिप्स है फ्रेंड्स, इसको ऐसी मत देखना, बहुत प्रोटोकॉल होते हैं इसको देखने के लिए, इसको कभी बेयर आइज से, नेकेड आइज से नहीं देखना चाहिए, ठीक है। इसके कुछ आई गियर्स अलग से आते हैं, तो जब तक आपको प्रॉपर जानकारी ना हो इसके बारे में, इसको ऐसे मत देखना शुरू कर देना, it can be harmful for the eyes, be very careful, ठीक है। चलिए, इन टुडे सोलर एक्लिप्स, मतलब Twenty June की बात चल रही है, the apparent size of the moon is smaller than that of the sun by how much percentage? Apparent size, moon तो बहुत छोटा है सन से, कंपैरिजन ही नहीं है, पर एपरेंट, जैसे कि अगर मैं चाँद को देख रहा हूँ और मैंने अपना हाथ रख दिया, तो क्योंकि हाथ मेरे से बहुत करीब है इसलिए मुझे अपना हाथ बड़ा, बड़ा दिखाई देगा, ठीक है। सो मून की apparent size as compare to sun, apparent size जो अपीयर होगा, एक्चुअल की बात नहीं हो रही, वो मून का कितना स्मॉल होगा as compare to sun? The answer is just one percent. अब ध्यान दीजिएगा, आज का सोलर एक्लिप्स बहुत खास तरह का सोलर एक्लिप्स है, इसको बोलते हैं एन्यूलर, एन्यूलर सोलर एक्लिप्स है आज का, ठीक है। अब ये क्या होता है वो देख लीजिए। Annular solar eclipse total solar eclipse का एक पार्ट होता है जिसमें कि moon earth, moon actually sun और अर्थ के बीच में आएगा। तो बेसिकली जब हम अर्थ से देखेंगे तो मून कंप्लीटली अलाइंड होगा सन के सामने, ठीक। पर एक्चुअली होता क्या है कि एन्युलर वाले में जो केस बनता है कि जो एपरेंट साइज है मून की, वो सन के कंपैरिजन में जो छोटी होती है वो बहुत कम अमाउंट से छोटी होती है, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपको मून बहुत छोटा दिखाई दे रहा है, मतलब it will be very close to sun की साइज, एपरेंट सन की साइज, समझ गए आप? तो इस कारण से समझ लीजिए, annular source, annular solar eclipse is a type of total solar eclipse, उसी का टाइप होता है जहाँ पे the apparent size of the moon is smaller than the sun की size by a very small amount, जो कि आप देख लो कितना है, वन परसेंट।
तो इन सोलर एक्लिप्सेस को बोलते हैं एन्युलर सोलर एक्लिप्स। और ऐसे में क्या होता है, मून अच्छा खासा हिस्सा सन का कवर कर लेता है, सिर्फ एक बाहर एक बाउंड्री ही दिखती है जिसको हम बोलते हैं रिंग ऑफ फायर। इसीलिए एन्युलर सोलर एक्लिप्स को और क्या बोलते हैं, ring of fire solar eclipse, क्योंकि काफी कवरेज कर लिया, बस एक छोटा सा पार्ट बाहर दिखता है जिसको रिंग ऑफ फायर की तरह लगता है। ठीक है, तो समझ गए, apparent size of moon is smaller than the size of sun by a very small amount, इसको बोलते हैं एन्युलर सोलर एक्लिप्स। एक और नाम है ring of fire solar eclipse जो आज होने वाला है। ठीक है, बट प्रिकॉशंस के बिना वो गलती मत करना, टेक प्रॉपर प्रिकॉशंस, गाइडलाइंस उसके साथ ही देखिएगा। ठीक है, नेकेड आई से कभी नहीं देखना चाहिए, बेयर आई से कभी नहीं देखना चाहिए, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। समझ गए डेफिनेशन, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। इस बार का डिक्रीज वन परसेंट है सिर्फ, इट्स अ वेरी स्मॉल, छोटा है apparent size of moon but just by one percent. समझ गए ना फ्रेंड्स? चलिए, तो ये थे आज के टॉप टेन क्वेश्चंस। बाकी आज क्वांट का वीडियो भी आएगा और वर्बल का भी आएगा, बाकी वीडियोस भी हिस्ट्री वगैरह के पूरे उस पर काम चल रहा है, एक दो दिन में वो भी आना शुरू हो जाएँगे। तो प्लीज वीडियोस फॉलो जरूर करिएगा, कमेंट करिएगा, लाइक करिएगा, फीडबैक जो भी है प्लीज दीजिएगा। ठीक है, कमेंट का इंतजार रहेगा। Thank you, have a nice day.